श्रीनाथ जी गुरु जी को अलख आदेश, माँ भगवती को अलख आदेश, रांची वाले भैरव बाबा को अलख आदेश, आप सभी को आदेश आदेश। कोटि काला नला भासम चतुर्भुजम त्रिलोचनम शमशानाष्टकम मध्यस्थम मुंडाष्टक विभूषितम पंचप्रेत स्थितम देवम त्रिशूलम डमरू तथा खड्गम च खप्परम चैव वाम दक्षिणे योगिता। भैरव जी का जितना वर्णन किया जाए, <clears throat> जितने सुंदर से किया जाए, उतना कम है। भैरव जी का ये मूल ध्यान है जो मैंने पढ़ा, इसमें आगे भी है। विव्रतम सुंदरम देहम शमशान भस्म विभूषितम नाना शवै क्रीडमानम कालिका हृदय स्थितम, है ना। जो काली जी के हृदय में वास करते हैं उन भैरव को नमस्कार है। तो आज का जो विधान है वो शत्रु नाश का विधान है। शत्रु नाश का विधान बताने से पहले मैं आपको बता देता हूँ शत्रु किसे माना जाता है। तंत्र शास्त्र में शत्रु के कई प्रकार हैं। सबसे बड़ा शत्रु उसको माना जाता है जो धर्म की हानि कर रहा हो। दूसरा शत्रु जिस पे मारन प्रयोग हो सकता है, ये मारन प्रयोग सिर्फ उस पे होता है <clears throat> जो राष्ट्र का शत्रु हो। तीसरा शत्रु सामाजिक शत्रु, और चौथा और सबसे निम्न श्रेणी का जो शत्रु होता है वो होता है व्यक्तिगत शत्रु। व्यक्तिगत शत्रु किसको बोला जाता है? व्यक्तिगत शत्रु आप किसी को मानते हैं कि वो आपका कॉम्पिटिटर है, वो व्यापार में आपसे अच्छा कर रहा है, तो वो आपका शत्रु नहीं होगा। अगर आप इमोरली ये मंत्र किसी पर चलाएंगे तो ये मंत्र तीन गुना आप पर वापस आएगा। ठीक, इस चीज को हमेशा ध्यान में रखिएगा। शत्रु वो होता है जो मॉरल ग्राउंड्स को छोड़ के आपका अहित करता है। ठीक है, वो चाहे आपका सामाजिक शोषण हो, वो चाहे आपका व्यापारिक शोषण हो, वो चाहे आपका आपके ज़मीन पर कब्जा कर ले, आपका जो अधिकार क्षेत्र है उसमें अगर कोई प्रवेश करता है तो उसको शत्रु माना जा सकता है। कोई अपने कार्य को कार्यकुशलता से कर रहा है, उसके कारण आपका नुकसान हो रहा है, तो वो आपका शत्रु नहीं माना जाएगा। ठीक है, तो कैसे करनी है ये साधना? ये साधना जो है हम ग्यारह दिन करेंगे। ठीक है, बहुत सारे जगह पर इसका सत्ताईस दिन का भी विवरण है और सत्ताईस दिन में इसमें सबसे ज़्यादा लाभ प्राप्त होता है। ठीक, सबसे पहले हम क्या करेंगे, भैरव जी की किसी भी साधना में ऐसे तो चौमुखी दिया का प्रयोग होता है, इस मात्र साधना में हम सरसों का तेल का एक बड़ा सरसों का तेल लेंगे कि जाप जब तक करें तब तक जो है वो सरसों का तेल जो है वो बुझे ना, इतना बड़ा वो सरसों के दिया होना चाहिए, उसमें सरसों का तेल लेके अपने पीछे, मतलब आप जो है उत्तर की तरफ देखेंगे, दक्षिण में आपके पीछे ये दिया प्रज्वलित होगा, ठीक है। जितना देर आप जाप करेंगे उतने देर दिया को आप नहीं देखेंगे, ठीक है। तो सामने क्या रहेगा आपके सामने जो है आपके बाएं में, ठीक है, बाएं तरफ धूप जलता रहेगा, ठीक है। आपके दाहिने में फल रहेगा, ठीक है, और आपके बाएं में पीछे की तरफ जल रहेगा, ठीक। ये व्यवस्था हो गई आपके बैठने की। इसके बीच में आप अपना आसन लगाएंगे जो कि कंबल का होगा, कम, काले कंबल का हो तो बहुत अच्छा रहता है। स्नान करके साधना में बैठेंगे, ठीक। आपको करना क्या है कि एक उड़द, काला उड़द जो होता है उसको उबाल लेना है, ठीक है, और उसका एक छोटा सा विग्रह बनाना है, ठीक, और मान लेना है कि वो जो विग्रह है वो आपके शत्रु का है। एक पत्ता लेंगे, चाहे वो केले का हो या आम का हो, उसके ऊपर सामने उसको स्थापित कर देंगे, ठीक है। और रोज जाप करने के बाद मुक्का जो होता है ना, मुक्के से मुट्ठी बांध करके उसको धीरे से हम जो है समतल कर देंगे उस पुतले को। रोज आपको यही करना है। तो शुरुआत कैसे करेंगे, जब पूरा व्यवस्था आप कर लेंगे तो हाथ में जल लेंगे, हाँ, और पहले तो संकल्प करेंगे कि मेरा नाम अमुक है, मैं इस गोत्र का हूँ, इस स्थान पर हूँ, अपने इस शत्रु के क्षय के लिए मैं ये ग्यारह दिन या सत्ताईस दिन जितना आपके आ, आप जितने में सक्षम हो इतने दिन की मैं साधना कर रहा हूँ, ठीक है। शत्रु का क्षय होगा, शत्रु मर्दन नहीं होगा। जब मर्दन होता है तो यही मंत्र में कुछ और बदल जाता है और फिर जो है इसी मंत्र से मारन हो जाता है, किंतु परंतु वो सिर्फ राष्ट्र का कोई अहित करे तब प्रयोग होता है, ठीक है। तो एक बार तो आप संकल्प ले लेंगे, उसके बाद जब दूसरी बार आप संकल्प लेंगे तो हाथ में जल रखेंगे और बोलेंगे ओम अस्य श्री महाकाल भैरव मंत्रस्य विराट छंदः श्री महाकाल देवता हुम बीजम ह्रीम शक्ति स्वाहा कीलकम श्री महाकाल भैरव प्रीत्यर्थे जपे विनियोग, ठीक है।
उसके बाद न्यास करेंगे, जितना भी न्यास करेंगे वो अंगूठा को छुएं या पांचों उंगली को छुएं, हृदय को छुएं, जहाँ जहाँ हम स्पर्श करेंगे सिर्फ ह्रीम मंत्र बोल के छूते जाएंगे। मतलब पहले क्या क्या करेंगे कि अपने हाथों का जो है पूरा स्पर्श करेंगे एक दूसरे से ह्रीम मंत्र बोल के, उसके बाद सर का स्पर्श करेंगे, अपने चोटी का स्पर्श करेंगे, दोनों भुजाओं का स्पर्श कर, करेंगे, हृदय का करेंगे, पाँव का करेंगे, गुह्या का करेंगे, फिर हाथ को धो लेंगे। जब भी शरीर के किसी भी भाग का स्पर्श करेंगे सिर्फ ह्रीम मंत्र का उच्चारण करेंगे, ह्रीम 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 ऐसा, ठीक है। उसके बाद महाकाल भैरव का ध्यान कर लेंगे। तो महाकाल भैरव त्रिनेत्र है, है ना। और अगर रांची वाले भैरव बाबा का ध्यान करेंगे तो स्वर्ण आभूषणों से पहने हुए और बगछाल धारण करते हुए स्वान के साथ खड़े भैरव बाबा का आप महल में ध्यान करेंगे, ठीक है। और अगर महाकाल भैरव का ध्यान करना है तो भगवती काली के साथ मसान में बैठे हुए भैरव बाबा का ध्यान करना होगा, ठीक है। ध्यान का जो स्थान रहेगा वो हृदय रहेगा, त्रिनेत्र नहीं रहेगा। इतना करने के बाद जब बाबा का ध्यान हो जाए, जब आप अपने नेत्रों में इमेजिन कर ले कि बाबा अब स्थापित हो गए हैं, ठीक है, तो फिर मंत्र जो है ओम नमो भगवते महाकाल भैरवाय कालाग्नि तेज से अमुक, अमुक के जगह आपके शत्रु का नाम, में शत्रुम पोथया पोथया हुम फट स्वाहा। ओम नमो भगवते महाकाल भैरवाय काल आग्नि तेज से अमुक, यहाँ पर शत्रु का नाम, में शत्रु मारिया मारिया अगर देश का दुश्मन है तो, ठीक है, अगर राष्ट्र का हित नहीं कर रहा है तो मारिया नहीं बोल के बोलेंगे पोथया पोथया हुम फट स्वाहा। हर रात्रि आप इसका एक हज़ार जाप करेंगे और अंतिम दिन जो है हवन करेंगे। अगर ग्यारह दिन कर रहे हैं तो ग्यारह दिन, और अगर सत्ताईस दिन का कर रहे हैं आवाहन तो सत्ताईस दिन तक आप इसका जाप करेंगे, एक हज़ार प्रति रात्रि को। और जब अंतिम दिन होगा तो दशांश आप हवन करेंगे, उसमें काला उड़द, गुड़ या फिर सफ़ेद शक्कर, ठीक है, दोनों रहे तो अति उत्तम, और लौंग मिला करके आप हवन करेंगे। लकड़ी एक नंबर पे नीम की, अगर उस पर हवन करें तो बहुत अच्छा है। ना नीम मिले तो आम की समिधा का प्रयोग कर लें, और आम के साथ एक गुल्लर का जो है डंठल आप उसमें डाल दें उस समिधा में, तो हिसाब किताब बराबर हो जाता है, ठीक है। इसके बाद जो भी आपका विरोधी पक्ष है वो अपने समस्याओं में इतना उलझ जाएगा कि वो आपके तरफ ध्यान नहीं दे पाएगा।
ये साधना फिर से मैं बता रहा हूँ, किसी ऐसे व्यक्ति पर प्रयोग नहीं कीजिएगा जो आपका कॉम्पिटिटर है। एक कॉम्पिटिटर में और एक शत्रु में बहुत अंतर होता है, ठीक है। कॉम्पिटिटर को कंपटीशन से जीता जाता है। तंत्र का प्रयोग उस पर होता है जो कि इंसान कहलाने योग्य ना हो और जिस पे आप शक्ति या विद्या से जीत नहीं सकते हैं। तो विद्या मिल गई है, लेकिन इसको बहुत आराम से आप क्या कहते हैं प्रयोग कीजिएगा। एक विषय जो भूल गया वो बता देता हूं मैं आपको कि रोज जब आप अपनी मुट्ठी से उस सामने में जो शत्रु बनाया है उसको जब आप पीस देंगे, ठीक है, तो वो जो बचेगा जो पीसने के बाद उसको जल में प्रवाहित कर देंगे। जहाँ पर जल नहीं है वहाँ पे आप गड्ढा कोड़ के उसमें उसको रोज दबाएंगे, ठीक है। आज के लिए इतना ही। जिनको पेड व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ना है वो मेरे number nine four three one one eight eight five eight five से जुड़ सकते हैं।
कालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादियोगिवृन्दवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे।
इसमें जो साधना का शुरुआती विधान है वो मैं आपको बताता हूँ, जैसे आसन मंत्र क्या है, बंधन मंत्र क्या है, यंत्र कैसे बनाते हैं, हवन कैसे करते हैं और देवताओं को सेवा कैसे देते हैं। मेरे आने वाले कार्यक्रम को जानने के लिए या लिखा हुआ लेख पढ़ने के लिए W W W dot Aghor Tantra Rahasya dot com पर जाइए।
भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं
डायरेक्ट बात करने के लिए call me for app download कीजिए, उसमें Rudranath at C M four आप सर्च करेंगे तो आपको मेरा प्रोफाइल मिलेगा।
नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षमक्षशूलमक्षरं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं।
व्हाट्सएप पर भी आप मुझसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। आज के लिए इतना ही। महाकाल भैरव आप सभी को शत्रु विहीन करे, ऐसी मेरी उनसे प्रार्थना है। आप सभी को आदेश आदेश अलग आदेश।